हेलो स्टूडेंट्स, ये हमारा दूसरा Lecture है पहली यूनिट का। पहली, पहले Lecture में हमने पढ़ा था क्रिस्टोग्रा-, क्रिस्टलोग्राफिक प्लेन्स और डायरेक्शंस के बारे में। अभी जो टॉपिक है वो है Miller Indices. Miller Indices क्या होता है? ये ग्रुप ऑफ फैम-, फैमिली होती है क्रिस्टलोग्राफिक प्लेन्स की। इन्हें एच, के और एल तीन डायरेक्शंस के थ्रू डिनोट किया जाता है। In particular a family of lattice plane is determined by the three integers H, K and L. Integers होते हैं ये, ज़रूरी नहीं कि वन टू थ्री हो, point two, point three, point four इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं हम। ये पर्टिकुलर कोऑर्डिनेट्स पे डिपेंड करता है। The Miller indices they are written in H K L format within large bracket and denote the family of planes orthogonal to where are the basis of the reciprocal lattice vectors. इसका मतलब होता है ये, और वेक्टर्स ऑर्थोगोनल होने का मतलब होता है नाइन्टी डिग्री पे। तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये नाइन्टी डिग्री पे होंगे प्लेन से, बल्कि इसका मतलब ये जो एच के और एल की डायरेक्शंस जो होंगी, तीन डायरेक्शन जो होंगी, वो एक दूसरे के लिए, एक दूसरे के बीच में जो उनका एंगल होगा वो नाइन्टी डिग्री का होगा। तो जैसे कि हमने रिप्रेजेंट किया था क्रिस्टलोग्राफिक प्लेन्स को, उसी तरह प्लेन्स का एक सेट होता है जिसे हम Miller Indices कहते हैं। तो Miller Indices हमने यहाँ पे जैसे एग्जांपल ले रखे हैं। अगर हम वन जीरो जीरो की बात करते हैं तो यानी कि वन हो गया हमारा एक्स डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है, तो एक्स डायरेक्शन में हम यूनिट डिस्टेंस ट्रेवल करेंगे, और वाई डायरेक्शन में जीरो और जेड डायरेक्शन में जीरो, तो जो हमारा प्लेन बनेगा वो बनेगा <clears throat> जैसा कि हमारा फर्स्ट डायग्राम में फर्स्ट एग्जाम्पल जो दे रखा है। अगर हम बात करते हैं वन वन जीरो की, तो एक्स डायरेक्शन में वन चलेंगे, वाई डायरेक्शन में वन चलेंगे, और जेड डायरेक्शन में जीरो है तो ऑर्थोगोनल डायरेक्शन में एक्स और वाई के परपेंडिकुलर जो डायरेक्शन होगी अपर डायरेक्शन में, उन दोनों कोऑर्डिनेट्स को हम मिला देंगे तो जो डायगोनल प्लेन बनेगा जैसा कि इसमें दिखाया गया है वो होगा हमारा वन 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 प्लेन। और तीसरा जो दिखा रखा है डायग्राम में हमने वो है वन वन वन, तो एक्स डायरेक्शन में भी वन स्टेप चलेंगे, वाई डायरेक्शन में भी वन स्टेप और जेड डायरेक्शन में भी वन स्टेप, और इन तीनों पॉइंट कोऑर्डिनेट्स को मिला देंगे तो उसके बाद जो बनेगा वो होगा one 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 Miller Indices. तो ये बेसिक बात हो गई Miller Indices की। अगर इसमें जैसे दे रखा होता, कोऑर्डिनेट्स दे रखे होते टू टू जीरो, जैसे जहाँ हमने वन वन जीरो दे रखा है वहाँ हमने अगर टू टू जीरो दे रखे होते तो कोऑर्डिनेट्स को क्या करते हैं हम पहले रेसिप्रोकेट करते हैं। टू को वन बाई टू करते, सेकंड टू को भी वन बाई टू करते और जीरो का जीरो रहता। तो वन बाई टू मिलाते हम, जहाँ हमने एक्स डायरेक्शन में वन लिया है वहाँ हम वन बाई टू लेते, जहाँ हमने वाई डायरेक्शन में वन लिया है वहाँ भी वन बाई टू लेते। तो उसके बाद जो हमारा प्लेन बनता वो उसके हाफ कोऑर्डिनेट्स पे बनता, ठीक है। तो अब ये बात थी हमारी Miller Indices की। उसके बाद हम बात करते हैं डिफेक्ट्स इन क्रिस्टल। तो क्रिस्टल में बेसिक चार तरह के डिफेक्ट्स होते हैं, point defect, line defect, surface defect और वॉल्यूम डिफेक्ट। पॉइंट डिफेक्ट की बात करें तो हम पॉइंट का मतलब होता है अगर हम इंडिविजुअल एटॉमिक लेवल पे बात करते हैं तो क्रिस्टल जो होता है उसमें या तो एटम होता है, आयन होता है या मॉलिक्यूल होता है। तो क्रिस्टल का जो स्पेस है, क्रिस्टल का जो स्ट्रक्चर है, उसमें से किसी एक मॉलिक्यूल को, मॉलिक्यूल की वजह से जो डिफेक्ट आता है वो सारे डिफेक्ट पॉइंट डिफेक्ट होते हैं। अब पॉइंट डिफेक्ट में जो सबसे पहला डिफेक्ट होता है वो होता है वैकेंसी डिफेक्ट। वैकेंसी से यूजुअली हम समझते हैं क्या होता है कि जहाँ पे हमारा पहले एटम या आयन था वहाँ से वो रिलीज़ हो जाता है और दूसरी जगह चला जाता है। तो एक पर्टिकुलर रीजन में, एक पर्टिकुलर रीजन में जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है, स्पेस क्रिएट हो जाता है। जब स्पेस क्रिएट हो जाता है तो बॉन्ड्स भी डिस्टर्ब होते हैं, और जब बॉन्ड्स डिस्टर्ब होते हैं तो उनके बीच में लगने वाला इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स भी डिस्टर्ब होता है, जिसकी वजह से जो एटम होता है उसकी प्रॉपर्टीज़ चेंज हो जाती हैं। तो वैकेंसी डिफेक्ट होता है, it's the simplest type of point defect, involves a missing atom within crystal lattice. Crystal lattice में से कोई भी एटम हो सकता है, आयन हो सकता है या मॉलिक्यूल मिस हो जाता है, which results due to the imperfect packing during original crystallization. जब हम क्रिस्टलाइजेशन हो रहा है तो उसकी वजह से उसमें अगर कहीं स्ट्रेसेस रह जाती हैं, कहीं एक्स्ट्रा फोर्स रह जाता है, या ही कहीं किसी जगह से हीटअप ज़्यादा हो जाता है, इन सब रीजन्स की वजह से क्या होता है, वैकेंसी इफेक्ट प्रोड्यूस हो जाता है। इसकी वजह से क्या होता है, इंटरमॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर में चेंजेस आ जाते हैं और प्रॉपर्टीज़ चेंज हो जाती हैं मटेरियल की। अब इसी फील्ड में जो दूसरा डिफेक्ट है वो है शॉटकी डिफेक्ट। इसमें क्या होता है, जैसे कि इसका नीचे हम डायग्राम दे रखा है, इसमें क्या होता है, जैसे कि, अ, अ, इसमें ये मॉलिक्यूल्स में होता है जहाँ दो त-, जहाँ ये अलॉयज़ में होता है जहाँ दो तरह के एटम इन्वॉल्व हों और उनमें बीच आपस में बॉन्ड हो। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो एक ब्लैक कलर का एटम दिखाया हुआ है इसमें और एक वाइट छोटा सर्कल दिखाया हुआ है। तो अब जहाँ पे क्रॉस बना हुआ है वहाँ से एक ब्लैक कलर का एटम मिस है। ये है बिल्कुल वैकेंसी डिफेक्ट की तरह ही, लेकिन इसमें और उसमें अंतर इतना है कि वो मेटल में होता है, मट-, ये होता है अलॉयज़ में, जहाँ पे दो तरह के मेटल्स होते हैं। तो जहाँ से ये मिस हो जाता है उसकी वजह से क्या होता है, वैकेंसी इन्वॉल्व हो जाती है आयन और एटम्स के बीच में।
इसकी वजह से भी मॉलिक्यूलर फोर्सेस में चेंज आ जाता है और क्रिस्टल का स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है और क्रिस्टल की प्रॉपर्टीज़ भी चेंज हो जाती हैं। अब ये है इंटरस्टिशियल डिफेक्ट। इंटरस्टिशियल डिफेक्ट क्या होता है कि एटम्स जो एक पर्टिकुलर रीजन में अरेंज होते हैं वो उससे हट के जो वॉइड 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 मीन्स होती हैं, यानी कि जो एटम, दो एटम, चार एटम अगर आपस में कनेक्टेड हैं तो उनके बीच का जो स्पेस है उसे वॉइड मेन बोला जाता है। तो उसमें क्या होता है कि ये जो एडिशनल एटम है वो वहाँ से अपने अपना जो ओरिजिनल स्पेस है वहाँ से हट के जो इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस होता है मॉलिक्यूल से एटम्स के बीच में या इंटर एटॉमिक जो स्पेस है उसमें आ जाता है। तो इसकी वजह से भी क्या होता है, क्रिस्टल का स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है, एटॉमिक चार्ज, एटॉमिक बॉन्ड्स में डिफरेंस आ जाता है, उसकी वजह से फोर्सेस और स्ट्रेसेस में डिफरेंस भी आ जाता है और एटम की प्रॉपर्टीज़ भी चेंज हो जाती हैं मेटल की। अगला जो डिफेक्ट है, पॉइंट डिफेक्ट, वो है फ्रेंकल डिफेक्ट। फ्रेंकल डिफेक्ट में क्या होता है, उसमें क्या होता है, जो हमने ये पढ़ा था इंटरस्टिशियल डिफेक्ट, इसमें क्या होता है, बाहर का एटम एटम आके जो वैकेंसी है या जो स्पेस है उसमें उसके अंदर चला जाता है, वॉइड के अंदर। लेकिन फ्रेंकल डिफेक्ट में क्या होता है, जो एटम अपनी ओरिजिनल पोजीशन से हट के जो इंटर एटॉमिक गैप होता है उसके अंदर चला जाता है, तो वहाँ पे एक वॉइड क्रिएट हो जाता है, एक स्पेस क्रिएट हो जाता है, जिसकी वजह से स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है क्रिस्टल का। फ्रेंकल डिफेक्ट के बाद आते हैं <clears throat> कंपोजिशन डिफेक्ट में। <clears throat> Arise due to the presence of impurity atom in crystal lattice of metal during original crystallization process. ये दो तरह का होता है, एक सबस्टिट्यूशनल डिफेक्ट होता है, एक इंटरस्टिशियल डिफेक्ट होता है। ये हमने नीचे दिखाए हुए हैं। सबस्टिट्यूशनल डिफेक्ट जो होता है उसमें क्या होता है कि जो ओरिजिनल एटम होता है उसको रिप्लेस करके बाहर से कोई एटम आके उसकी जगह पे ले लेता है। और इंटरस्टिशियल एटम क्या होता है कि जो बाहर से एटम आता है वो जो वॉइड्स होती हैं, खाली प्लेसेस होते हैं, उन पे जाके प्लेस हो जाता है। ये इन दोनों में डिफरेंस होता है। अब उसके बाद आता है हमारा इलेक्ट्रॉनिक डिफेक्ट। इलेक्ट्रॉनिक डिफेक्ट्स क्या होता है, errors in charge distribution in solid, यानी कि कहीं भी अगर एटम्स आपस में चेंज होते हैं तो बॉन्ड चेंज हो जाता है, चार्जेस चेंज हो जाते हैं, उसकी वजह से जो डिफेक्ट आता है उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक डिफेक्ट। ये भी पॉइंट चार्ज की वजह से ही आता है। अगला जो टॉपिक है डिफेक्ट्स में वो है लाइन डिफेक्ट। अब पॉइंट डिफेक्ट में क्या होता है कि एक पर्टिकुलर <clears throat> एटम या आयन या मॉलिक्यूल डिस्प्लेस होता है एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे। लेकिन लाइन डिफेक्ट में क्या होता है, लाइन डिफेक्ट में पूरी एक लाइन ऑफ एटम्स यानी कि एक एटम की पूरी रो या कॉलम रिप्लेस हो जाता है कहीं दूसरी जगह पे। तो लाइन डिफेक्ट में सबसे पहला जो डिफेक्ट है वो एज डिसलोकेशन है। डायग्राम लेते हैं हम पहले उसका, उसमें डिस्कस करेंगे। एज डिसलोकेशन में क्या होता है कि वो या तो टिल्ट हो जाती है अपने प्लेस से, ठीक है, जैसे कि हमने दिखाया गया है, दिखाया हुआ है कि सारे जो हम राइट हैंड साइड का फिगर है उसकी तरफ देखें तो सारे मॉलिक्यूल्स जो होते हैं एक पर्टिकुलर शेप के होते हैं, लेकिन कहीं पे स्ट्रेस लगने की वजह से या जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है टेंशन, टेंशन की वजह से क्या होता है एक मॉलिक्यूल की शेप या स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है। उसकी वजह से क्या होता है, लास्ट साइड में आप देख पा रहे हो वो एक पूरी रो डिस्प्लेस हो जाती है अपनी जगह से। तो अब देखो ये रो अगर आनी चाहिए थी तो जहाँ पे ये पॉइंट बना हुआ है बी क्या है, बी एसेंट्रिसिटी हो गई है इनके बीच में, यानी कि बी जो डिस्टेंस है पहले जो पोजीशन थी और अब जो पोजीशन है उन दोनों के बीच का डिफरेंस है, तो एक पूरी एज डिसलोकेट हो गई है। इसका इसकी वजह क्या है, स्ट्रेस की वजह से कोई किसी, किसी एटम का साइज बढ़ गया है, किसी एटम का साइज कम हो गया है, उसकी वजह से पूरी एज डिसलोकेट हो गई है। तो इस तरह का जो स्ट्रक्चर होता है उसे एज डिसलोकेशन डिफेक्ट बोला जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम जो डिस्कस करेंगे इसमें वो है स्क्रू डिफेक्ट। स्क्रू डिफेक्ट भी <clears throat> एज डिसलोकेशन डिफेक्ट की तरह ही है। उसमें क्या होता है कि जिस डायरेक्शन में, मतलब कि जो हमारा सरफेस है वो प्लेन रहता है, लेकिन सरफेस की डायरेक्शन में ही अप साइड, डाउन साइड या लेफ्ट हैंड साइड या right hand side structure change होता है। लेकिन जो स्क्रू है उसमें क्या होता है, उसमें एक एंगल क्रिएट होता है, एक डायरेक्शन में ना होकर ये दो डायरेक्शंस में होता है। यानी कि <clears throat> अगर हम कोऑर्डिनेट सिस्टम लें, हमने पहले जो देखा वो एक्स वाई प्लेन लेते हैं, अगर हम उसे जो पहला वाला हमने देखा है यहाँ पे, इसे हम एक्स वाई प्लेन मान लेते हैं, तो ये <clears throat> वाई डायरेक्शन में या एक्स डायरेक्शन में किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में डिसलोकेट हो रहा है, लेकिन ये बाहर की तरफ नहीं आ रहा, आउटसाइड जेड डायरेक्शन में नहीं आ रहा। स्क्रू डिफेक्ट जो होता है वो दो डायरेक्शन में होता है, यानी कि ये आउटवर्ड डायरेक्शन में भी <clears throat> मूव करता है। उसके बाद जो अगला डिफेक्ट आता है वो है सरफेस डिफेक्ट। सरफेस डिफेक्ट में क्या होता है, एक इंटायर सरफेस डिसलोकेट होता है अपनी पोजीशन से, आगे पीछे टिल्ट हो सकता है, गायब हो सकता है। इस तरह के जो डिफेक्ट आते हैं <clears throat> वो आते हैं सरफेस डिफेक्ट के अंदर। तो सरफेस डिफेक्ट की हम अगर हम बात करें तो सरफेस डिफेक्ट दो तरह के दिखाया गया है इसमें, एक्सटर्नल डिफेक्ट, डिफेक्ट और imperfection represented by boundary. External surface of material itself is an imperfection because atomic bond do not extend beyond it. अब होता है इंटरनल डिफेक्ट। इंटरनल डिफेक्ट दो तरह का होता है, एक होता है ग्रेन बाउंड्री डिफेक्ट और दूसरा होता है टिल्ट बाउंड्री डिफेक्ट। तो <clears throat> अगर हम इंटरनल डिफेक्ट की पहले बात करें तो उसमें क्या होता है, देखो जो क्रिस्टल होता है उसे हम जो स्मॉल यूनिट, सबसे स्मॉल यूनिट होती है उसे हम यूनिट सेल के बोलते हैं। यूनिट सेल को रिपीट करके हम क्रिस्टल लैटिस बनाते हैं, लेकिन काफ़ी सारे क्रिस्टल लैटिस बना के एक ग्रेन, ग्रेन साइज बनाते हैं। ग्रेन साइज में क्या होता है, जहाँ पे ग्रेन साइज की एक्सट्रीम जो पोजीशन होती है उसे हम ग्रेन बाउंड्री बोलते हैं। तो ग्रेन बाउंड्री भी एक पर्टिकुलर पैटर्न में होती हैं। तो अगर हम, अगर हम इंटरनल डिफेक्ट के बारे में पढ़, पढ़, पढ़ रहे हैं तो ग्रेन बाउंड्री डिफेक्ट में क्या होता है, ग्रेन बाउंड्री डिसलोकेट हो जाती है अपनी पोजीशन से। जैसे कि इसमें अलग-अलग, अलग-अलग पोर्शन में बांटा हुआ है, तो जो बाउंड्री उन्हें अलग कर रही है एक दूसरे से उसे हम ग्रेन बाउंड्री बोलते हैं। तो इस तरह की बाउंड्री जब बन जाती हैं किसी भी क्रिस्टल में तो अलग, जैसे कि एक, एक पर्टिकुलर पैटर्न ना हो के एक साइड में एक अलग पैटर्न है, फिर दूसरी साइड में एक अलग पैटर्न है, इस तरह का जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर बन जाता है उसे हम बोलते हैं ग्रेन बाउंड्री डिफेक्ट। अब ग्रेन बाउंड्री डिफेक्ट में भी अगर बाउंड्री, ग्रेन बाउंड्री पहले एक बार बन चुकी है, वो अपनी पोजीशन चेंज कर लेती है, किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में टिल्ट हो जाती है, तो उसे हम बोलते हैं टिल्ट बाउंड्री डिफेक्ट। इसके बाद एक ट्विन बाउंड्री डिफेक्ट। इसमें क्या होता है, टिल्ट बाउंड्री में क्या होता है, वैसे ही जैसे हमने उसमें पढ़ा था, हाँ, एज डिसलोकेशन में, वो एक डायरेक्शन में होता है, लेकिन जो ये ट्विन होती है ये दो डायरेक्शन में होती है, एक्स वाई दोनों डायरेक्शन में टिल्ट होगी, उसकी वजह से क्या होता है, क्रिस्टल स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है उसका। अगला है sorting defect, arise due to the stacking of one atomic plane out of the sequence on other while lattice on either side of fault is perfect. यानी कि लैटिस तो परफेक्ट है दोनों तरफ की, लेकिन दोनों के बीच में क्या होता है, प्लेन में, प्लेन के बीच में गैप्स जनरेट हो जाते हैं, उसकी वजह से क्या होता है, एटॉमिक बॉन्ड में चेंजेस आ जाते हैं और क्रिस्टल का स्ट्रक्चर तो सेम रहता है लेकिन उसकी प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती हैं स्टॉकिंग डिफेक्ट की फॉल्ट की वजह से। ठीक है, तो अभी तक हमने पढ़ा जो वो थे पॉइंट डिफेक्ट, लाइन डिफेक्ट और सरफेस डिफेक्ट। अब जो लास्ट इसमें डिफेक्ट है वो वॉल्यूम डिफेक्ट। वॉल्यूम डिफेक्ट में क्या होता है, एक पर्टिकुलर, पर्टिकुलर रीजन किसी भी <clears throat> क्रिस्टल का वो उसकी प्रॉपर्टीज़ में चेंज आ जाता है, या तो वो, आ, अपनी पोजीशन से डिसलोकेट हो जाता है, या उसमें कुछ इम्प्योरिटीज़ ऐड हो जाती हैं, या उसका स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है। एक पर्टिकुलर वॉल्यूम में अगर होता है तो उसे हम वॉल्यूम डिफेक्ट बोलते हैं। अब उसमें पहला पार्ट जो है वो है slip by dislocation motion. Slip slip is plastic deformation. Slip का मतलब होता है कि अपनी पोजीशन से चेंज होके किसी दूसरी पोजीशन पे चला जाना। ये होता है बॉन्ड्स की वजह से, जब अगर हमारे बॉन्ड चेंज हो रहे हैं, फोर्सेस कन्वर्ट हो रहे हैं, तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट या रिपल्स करते हैं। तो जो अट्रैक्टिव या रिपल्सिव फोर्सेस लगते हैं उसकी वजह से क्या होता है, एक पूरा सर्टेन वॉल्यूम जो है वो अपनी पोजीशन से डिसलोकेट हो जाता है।
तो slip is a plastic deformation process. Plastic deformation का मतलब होता है कि जैसे दो तरह के डिफॉर्मेशन होते हैं बेसिकली, वो हम नेक्स्ट Lecture में डिटेल में स्टडी करेंगे। इलास्टिक डिफॉर्मेशन का मतलब होता है जब हमने कोई फोर्स लगाया तो उस तरह का डिफॉर्मेशन हुआ, जब हमने वो फोर्स हटा दिया तो जो मटेरियल है वो अपनी इनिशियल पोजीशन में आ जाता है। तो इस तरह का जो डिफॉर्मेशन होता है उसे इलास्टिक डिफॉर्मेशन कहते हैं। लेकिन अगर हमने फोर्स लगाया, मटेरियल डिफॉर्म हुआ, हमने फोर्स हटाया, उसके बाद भी मटेरियल डिफॉर्म ही रहता है, तो उसे बोला जाता है प्लास्टिक डिफॉर्मेशन। तो slip, slip by dislocation motion जो है वो एक प्लास्टिक डिफॉर्मेशन है, यानी कि एक बार ये हो गया तो हम मेटल को अपनी इनिशियल पोजीशन में नहीं ला सकते। Produce by dislocation motion. Dislocation motion is a analogue to the mode of locomotion employed by the caterpillar form. इसका मतलब है कि जब भी हम फोर्स अप्लाइड करते हैं किसी मटेरियल पे तो उसकी वजह से टेंशन और स्ट्रेस की वजह से क्या होता है कि गैप्स जनरेट हो जाते हैं। कई बार कहीं पे, अ, कॉन्ट्रैक्शन होता है, कहीं पे एक्सटेंशन होता है। तो जहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन होता है वहाँ पे मॉलिक्यूल्स के फोर्सेस शेप में चेंज आ जाता है, जहाँ पे एक्सटेंशन होता है वहाँ पे क्या होता है, गैप जनरेट हो जाता है। तो जब गैप जनरेट होता है और बॉन्ड अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है एटम को, तो एक पर्टिकुलर वॉल्यूम जो है अपनी पोजीशन से हटके दूसरी पोजीशन पे चला जाता है, उसे बोलते हैं स्लिप डिसलोकेशन। जैसे कि हमने या आप इस एग्जांपल में देख सकते हो, इसमें डायग्राम्स दिखाए गए हैं कि, अ, <clears throat> जैसे एग्जांपल लिया गया है, जैसे कैटरपिलर होता है, हिंदी में बोलते हैं इसे केंचुआ, वो जिस तरह से चलता है वो अपनी बॉडी को आगे की तरफ एक्सट्रैक्ट करता है, श्रिंक हो जाता है, पीछे की बॉडी इनलार्ज हो जाती है, आगे की तरफ बढ़ता है, फिर दूसरी पोजीशन को इनलार्ज करता है, पीछे की पोजीशन को <clears throat> कॉन्ट्रास्ट कर, पीछे की पोजीशन को कम कर देता है, आगे की पोजीशन को इनलार्ज कर देता है। इस तरह से वो मोशन करता है। तो इसी तरह से जब हम फोर्स लगाते हैं कहीं पे, तो जैसे कि पहले डायग्राम में दिखाया गया है कि नीचे की तरफ से ये क्या हो रहा है, फोर्स लग रहा है लेफ्ट हैंड साइड में और ऊपर की तरफ से फोर्स लग रहा है राइट हैंड साइड में, तो क्या होता है कि इस, इसका डिसलोकेशन होगा। अब दूसरे डायग्राम में दिखाया गया है कि फोर्सेस वो जब पहले डायग्राम में दिखाया गया है कि जहाँ पे हमारा स्लिप हो रही है वो लेफ्ट हैंड साइड में जो मोस्ट सबसे ज़्यादा लेफ्ट हैंड साइड में जो रो है उससे पहले, यानी कि लास्ट सेकंड लास्ट रो में इम्प-, वो हो रहा है, स्लिप डिसलोकेशन हो रहा है। लेकिन जब हम सेकंड डायग्राम पे आते हैं तो वहाँ पे दिखाया गया है सेकंड वाले डायग्राम में कि सेंटर में जहाँ पे सेंटर है वहाँ पे डिसलोकेशन हो रहा है। और तीसरे वाले डायग्राम में दिखाया गया है कि राइट हैंड साइड में जो सेकंड लास्ट रो है या सेकंड रो कहें अगर हम उधर से, तो उसमें डिसलोकेशन हो रहा है।
और तीसरे में इम्प्योरिटीज़ सारी जा चुकी हैं। तो इस तरह से जैसे जैसे हमारा फोर्स फोर्स अगर हमने अप्लाई कर दिया तो क्या होता है कि पहले एक तरफ से डिसलोकेशन स्टार्ट होना शुरू हुआ, वो धीरे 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 बढ़ता है और फिर लास्ट में ख़त्म हो जाता है और इस तरह से हमारा जो मटेरियल है वो फिर से इनिशियल स्टेज में आ जाता है जैसा कि पहली स्टेज में था। अब हम इस डायग्राम को जैसा कि इसमें बनाया हुआ है वो हम left hand side to right hand side भी स्टडी कर सकते हैं, right hand side to left hand side भी स्टडी कर सकते हैं। किसी भी तरह से ये इसको हम स्टडी किया जा सकता है। तो इसे बोलते हैं एनालॉग बिटवीन कैटरपिलर, मतलब जैसे कि कैटरपिलर मूव करता है उसी तरह से ये स्लिप डिसलोकेशन जो हमारा डिफेक्ट है वो एटम में जो मटेरियल है या क्रिस्टल है उसके अंदर मूव करता रहता है डिफरेंट डिफरेंट पोजीशंस पे। तो अगले हम लेक्चर में जो हम पढ़ेंगे, इस लेक्चर में इतना ही। अगले लेक्चर में जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे कि <clears throat> जब दो अलॉयज़ को मिक्स किया जाता है तो उसके लिए कुछ रूल रेगुलेशंस होते हैं, उन रूल के बारे में स्टडी करेंगे। आज की लेक्चर में इतना ही। Okay, thank you.